जी हाँ आरुसी अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकती हैं कि जो करेंट आल्टिटूड है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग दस किलोमीटर के आसपास है जी हाँ हम अपने जी हाँ हमारे प्रधान मंत्री जी स्री नरिंद्र मुझी जी हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफरीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गया है जी हाँ आपे देख सकते हैं आईटीटूड होल फेस भी बहुत ही आसांटीटूड है जी हानी से लैंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 5.6 किलो मिटर है जो कि इस फेस के उपरांत लगभग लगभग 800 मिटर हो जाएगी we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for three minutes and the altitude is going to be reduced to nearly eight hundred eight hundred meters at the end of this phase gha jaisa ki arusi ji ne bataya ki lag bhag teen minute ke upraan lander ki height lag bhag 800 meter vertically hogi aur eha pe lander ki horizontal velocity vertical velocity even downrange be lag bhag lag bhag sunni ho ga we can see the visual of the lander module and we can see that the downrange traveled is nearly eight hundred and thirty one kilometers ji haan aap apne screen pe dekh sakte hain ki lander ki uchai ab chandrama ke sata se lag bhag teen kilometer se kum ho chuki hai we are very close to the moon's surface nearly 2.6 kilometers as we can see ji haan abhi aap dekh sakte hain ki lander ki uchai lag bhag lag bhag 1 kilometer ke aas pas hai we are nearing the final phase of the power descent which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase ji haan abhi hain fine breaking waste ke takte hain finn taliye kag valid hat seCrehe hain ki ham logon nyetis re charn ko hih behut hij sakhaltha purvik haasil kar liya hai aur abhi hum vertikal descent phase錯 hali kay State sufak fryat bhi bhaggun hih huchtye dunk se ho chukü hain lot of applause आप अपने पे देख सकते हैं कि लाइंडर कीया हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट ऊपर है और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है इस इस स्थेज के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लैंडर अगेन लगभग 20 से 22 स के लिए होरिंग करेगा we are above the landing site the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग एक सो पचास मीटर की अचायी पे हैं चंद्रमा के सता है जी हाँ, आप इस तालियो के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं, जो के सेकेंड हावरिक फेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे वैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ, अगर थिर से ध्यान से देखें, तो आल्तीटुड पुना कम होता जा रहा है, अभी हम लोग लगवग लगवग एक सौप आँपाई तीस मीटर की उचाइपे हैं अभी आपे देख सकते हैं कि लांडर की उचाई लगभख 75 मेटर के आसपास बची हुई है अभी आपे देख सकते हैं कि अभी आपे देख सकते हैं कि लांडर की वेगबान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभख 50 मीटर से भी कम आचुके हैं We can see the Honourable Prime Minister Srinarendra Modi Ji who is here to encourage us and he is critically looking at the visuals आप अप्नी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम पाव लाइदर माडूल पीपल आर अप्लोड़ुदिग लाइंडर माडूल पूरी तरह से शेपली और साफ्टली चंद्रमा के सतह पे लाइंड हो चुका है यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के बहुत ही उंदा, the hard work of the entire ISRO community has come to fruition अधरनेय प्रदानमंदर जी, नमस्कार Sir, we have achieved soft landing on the moon, India is on the moon Sir, I request our honourable Prime Minister to address us and bless us, thank you sir मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आँखों के सामें ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्य हो जाता है ऐसी एतिहासी घटनाएं, राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आव विश्मनिय है, ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सिद भारत के संखनाद का है ये च्छा नए भारत के जैगोश का है ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है ये च्छा जीत के चंदरपत पर चलने का है ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है ये च्छा भारत के उदयमान, भाग्य के अहवान का है अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भरसा हुई है हमने धर्ती पर संकल पलिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वे ज्यानिक साथियों नभी कहा इंडिया इस नाव अन दे मून